नमस्कार, sulagt sawal में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika। आज सवाल गठबंधन इंडिया में पीएम पद को लेकर मचे घमासान पर सुलगाएंगे। ममता नीतीश को पछाड़ने के लिए कांग्रेस ने कौन सी नई चाल चली है वो बताएंगे। मुंबई में होने वाली विपक्ष की तीसरी मीटिंग का समय जैसे जैसे करीब आता जा रहा है, वैसे वैसे पीएम बनने का सपना देखने वाले नेता 2024 के लिए अपनी दावेदारी ठोकते चले जा रहे हैं। जहां एक तरफ कांग्रेस की ओर से ममता नीतीश की दावेदारी के बाद इस बात का ऐलान किया गया था कि विपक्ष का चेहरा कौन होगा, इसका फैसला सत्ता में आने के बाद किया जाएगा, तो वहीं अब मौका देखकर कांग्रेस ने भी चौका मार दिया है और अपनी नई चाल चलते हुए राहुल गांधी को ही pm face घोषित कर दिया गया है। ऐसे में कांग्रेस के इस नए दाव पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। कांग्रेस ने क्या फेंका नया दाव? क्या इंडिया का pm face होंगे राहुल गांधी? राहुल के नाम पर कैसे मचेगा विपक्ष में घमासान? क्या मुंबई मीटिंग में होगा कोई नया बवाल? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि कांग्रेस की ओर से ऐसा बयान सामने आया है जिससे नीतीश, केजरीवाल, ममता तीनों की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई है। मुंबई में 31 अगस्त से 1 सितंबर को विपक्ष की बैठक होने वाली है, लेकिन उससे पहले ही राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ऐसा बॉम्ब फोड़ा है जिसने सभी के होश उड़ा दिए हैं। गहलोत ने राहुल गांधी को कांग्रेस की ओर से पीएम उम्मीदवार घोषित कर दिया है। इस फैसले की घोषणा करते हुए गहलोत ने यह दावा भी किया है कि सभी दलों के साथ विचार विमर्श करने के बाद यह फैसला किया गया, जिसका मतलब यह है कि राहुल गांधी को विपक्ष का चेहरा घोषित किए जाने पर विपक्षी गठबंधन में किसी को आपत्ति नहीं थी। तो सवाल है कि क्या इस रेस में दौड़ रहे ममता, नीतीश और केजरीवाल भी राहुल के नाम पर मान गए? क्या सभी ने अपने अरमानों का गला घोंटकर समझौता कर लिया, या फिर राहुल गांधी की सदस्यता बहाल होने के बाद अब मौके पर चौका मारते हुए कांग्रेस ने ये नई चाल चल दी है? एक इंटरव्यू में जब गहलोत से ये सवाल किया गया कि क्या आगामी लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने फ्रंट फुट पर आना चाहिए, इस पर जवाब देते हुए सीएम गहलोत ने कहा।
अगर इंडिया गठबंधन बना है तो आपस में सभी पार्टियों ने विचार विमर्श के बाद ही ये फैसला लिया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी का चेहरा राहुल गांधी हैं। कांग्रेस की ओर से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार राहुल गांधी हैं। राहुल गांधी थे और रहेंगे, मैंने कुछ अलग नहीं कहा। यही बात खड़गे जी भी कह रहे हैं। गहलोत ने अपने बयान में साफ-साफ कहा है कि राहुल कांग्रेस का चेहरा थे, हैं और रहेंगे, और यही बात खड़गे भी कहते आए हैं। अब मुंबई मीटिंग से पहले कांग्रेस की ओर से दिए गए इस बयान से हलचल तो तेज हो ही गई है, साथ ही ये बयान भी काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि गठबंधन इंडिया में पीएम बनने के लिए एक नहीं कई नेता ख्वाब सजाए बैठे हैं। इस कतार में ममता बनर्जी की ओर से तो दावा भी ठोका जा चुका है। बेंगलुरु की मीटिंग के बाद ही टीएमसी नेता शताब्दी रॉय ने यह बयान दे दिया था कि अगर कांग्रेस पीएम पद की दावेदारी से पीछे हट गई है तो ममता बनर्जी को इस पद के लिए कदम बढ़ाना चाहिए। इसके बाद हाल में टीएमसी के एक कार्यक्रम में ममता फॉर पीएम लिखा बैकड्रॉप देखा गया। बोलचे बंगलार जनता प्रधानमंत्री होक ममता, बंगाली भाषा में ये स्लोगन दिया गया, जिसका मतलब है कि बंगाल की जनता ममता बनर्जी को पीएम के तौर पर देखना चाहती है। और इसी के कुछ दिनों बाद प्रधानमंत्री ममता का हैशटैग भी Twitter पर ट्रेंड होने लगा, जिसे यूज करते हुए लाखों लोगों ने ट्वीट किया। ये मुहिम टीएमसी की ओर से ही चलाई गई थी। टीएमसी जोर शोर से पीएम पद के दावेदार के रूप में ममता बनर्जी का नाम आगे करने में लगी हुई है। पार्टी की पूरी कोशिश है कि बस इस पद के लिए ममता बनर्जी का नाम ही होना चाहिए और उन्हीं के चेहरे पर 2024 का चुनाव विपक्षी गठबंधन को लड़ना चाहिए, जिससे आने वाले वक्त में ममता बनर्जी ही देश की प्रधानमंत्री बने। ममता की ही तरह बिहार के सीएम नीतीश कुमार भी इस रेस में दौड़ रहे हैं। जेडीयू की ओर से भी दो बार नीतीश कुमार का नाम आगे किया जा चुका है और यही कहा गया है कि जनता नीतीश को पीएम के तौर पर देखना चाहती है। हालाँकि नीतीश कुमार की ओर से इस बात से साफ इनकार किया जाता रहा है कि वो पीएम नहीं बनना चाहते हैं, लेकिन दिल में कुछ और फिर जुबां पर कुछ और वाला हाल नीतीश कुमार का है। इसी बीच केजरीवाल का नंबर तो अब तक लगा ही नहीं था कि कांग्रेस ने अपना दाव फेंककर सबके होश फाख्ता कर दिए हैं। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल तो अध्यादेश को हराने और दिल्ली को अपने कब्जे में करने में इतना व्यस्त थे कि उन्हें दावेदारी ठोकने का समय ही नहीं मिला।
हालाँकि कई बार सार्वजनिक मन से केजरीवाल इस बात का संकेत देते आए हैं कि देश का प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा होना चाहिए, जिसका मतलब है कि देश का प्रधानमंत्री अरविंद केजरीवाल होना चाहिए। लेकिन ये सभी नेता दावेदारी के लिए इतने उतावले थे क्योंकि बेंगलुरु की मीटिंग में कांग्रेस की ओर से साफ कह दिया गया था कि पार्टी को पीएम पद नहीं चाहिए, क्योंकि उस वक्त राहुल गांधी के चुनाव लड़ने पर संशय बना हुआ था। मानहानि मामले में कोर्ट से राहुल की सजा पर रोक नहीं लगाई गई थी। ऐसे में कांग्रेस ने अपने हाथ पीछे ले लिए, लेकिन कुछ ही दिनों बाद सुप्रीम कोर्ट से फैसला आ गया और राहुल की सजा पर रोक लगाते हुए उनकी सांसदी को भी बहाल कर दिया गया, जिससे लोकसभा चुनाव लड़ने का रास्ता राहुल के लिए साफ हो गया। ऐसे में कोर्ट के फैसले के बाद कांग्रेस के भी तेवर बदल गए, लेकिन तब तक तो ममता और नीतीश कुमार ने पीएम पद पर अपने दावेदारी का हल्ला मचा दिया था, जिसके बाद कांग्रेस ने चाल चलते हुए विपक्ष के चेहरा विहीन होने की घोषणा कर दी और अब मौका देखते ही पार्टी की ओर से नीतीश ममता को पछाड़ते हुए राहुल गांधी pm face के तौर पर उनका नाम आगे कर दिया गया, जिससे ममता और नीतीश बौखला गए हैं। कांग्रेस विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है और जाहिर तौर पर चाहती है कि सबसे बड़ा पद भी उसी के पास रहे। पीएम पद भी कांग्रेस चाहती है और अगर विपक्ष बिना चेहरे के चुनाव लड़ेगा तो फिर संयोजक के पद पर भी कांग्रेस खुद को ही देख रही है। ऐसे में गहलोत ने जो अब दावा किया है उस पर बीजेपी की ओर से भी तंज कस दिया गया है। बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने भी ट्वीट कर कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, पिछले कुछ दिनों में कांग्रेस ने बड़ी चालाकी से मुंबई मीटिंग से पहले राहुल गांधी को गठबंधन के मुख्य चेहरे के तौर पर सामने रखा है। प्रथम परिवार की सहमति से बघेल और गहलोत दोनों ने ये बात कही है। ये केजरीवाल, शरद पवार, ममता, नीतीश, अखिलेश आदि जैसे अन्य उम्मीदवारों को कहां छोड़ता है। आपने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि राहुल को दोबारा प्रोजेक्ट ना करें, फिर भी कांग्रेस ने एक तरफा काम किया है। कभी ऐसे दिन की कल्पना नहीं की थी जब आप टीएमसी राहुल गांधी को पीएम पद के लिए प्रचार कर रहे होंगे। गलत हुआ ये तो। भले ही 2024 में कोई पीएम पोस्ट की रिक्त नहीं है, लेकिन दूसरों के मुकाबले राहुल का प्रोजेक्शन काफी हद तक इस तथ्य को स्थापित करता है कि कांग्रेस राहुल को ममता, शरद पवार, नीतीश और अरविंद केजरीवाल से ऊपर मानती है, जिनमें से सभी ने सीएम के रूप में काम किया है या कर रहे हैं। अगर ममता बनर्जी, केजरीवाल और नीतीश कुमार जैसे नेता कांग्रेस के इस फैसले में उसका समर्थन करते हैं तो जाहिर तौर पर यही माना जाएगा कि पार्टी के लिए राहुल गांधी ही सर्वोपरि है और बाकी सभी नेताओं ने इससे समझौता कर लिया है। टीएमसी, आप और जेडीयू ने कांग्रेस से हाथ मिलाया था ताकि उन्हें फायदा पहुंच सके, लेकिन कांग्रेस ने सबका साथ पाकर अपना फायदा खोजा और सभी को एक किनारे कर दिया। ऐसे में जाहिर तौर पर अशोक गहलोत ने जो बयान अब दिया है वो इस मायने में भी अहम है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की ओर से इसे लेकर अब तक ना कोई बयान दिया गया, ना ही कोई बात की गई है। और पार्टी का नेता ऐसा दावा कर रहा है तो माना भी यही जाएगा कि पूरी पार्टी इसी से सहमत है, तभी ऐसी बात कही जा रही है। हालांकि अब अशोक गहलोत के इस दावे के बाद मुंबई मीटिंग में बड़ा बवाल होने की संभावना भी बढ़ गई है, क्योंकि जहां इसमें सीट शेयरिंग, संयोजक और लोगों पर बात होगी, तो वहीं अब कांग्रेस की इस चालाकी का भी जवाब बाकी दलों की ओर से दिया जाएगा। जिसके बाद देखना यह है कि गठबंधन इंडिया में इस बार राहुल के नाम पर किस तरह बवाल मचता है और कैसे ये एकता भंग होती है। sulagt sawal में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।